Hello everyone, welcome to Avision, the official YouTube channel of Avision Institute. और जैसे कि आप सभी को पता है, आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो है profit and loss part two. Profit and loss part one हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कल के वीडियो में, और उसमें मैंने बेसिक पार्ट आप लोगों को डिस्कस करा दिया है। फॉर्मूला कैसे करना है, क्वेश्चन को समझना कैसे, क्वेश्चन को अच्छी तरह से डील कैसे किया जाए, वो सारे जो बेसिक वाला पार्ट है वो हम लोगों का पार्ट वन में कवर हो चुका है। तो आप में से जितने भी सारे बच्चे पार्ट वन मिस किए हो, मेरा सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग पहले profit and loss का पार्ट वन पूरा का पूरा देखें, उसके बाद ही पार्ट टू देखें, उससे आपको समझने में भी सुविधा होगी। तो इसी बात पे, इसी उम्मीद के साथ, इसी एनर्जी के साथ चैप्टर को हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के सेशन में सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या आता है। ये आ गया हमारे पास एक पहला question. The man purchase some mangoes at rate three four forty and five four sixty. He sell all the mango at the rate of three four fifty. Find his gain और लॉस परसेंटेज। तो उसने क्या किया, तीन रुपए में, सॉरी तीन पीस को खरीदा फोर्टी रुपीज में at the rate of three four rupees forty and five four rupees, five piece खरीदा कितने में, फिफ्टी रुपीज में। तो अब हम लोग ये कह सकते हैं, अच्छा फिफ्टी नहीं है, फाइव पीस है सिक्सटी रुपीज में। अब हम लोग ये कह सकते हैं कि टोटल आठ पीस का जो उसका दाम पड़ गया वो कितना दाम पड़ गया, सौ रुपया दाम पड़ गया। आठ पीस का कितना दाम पड़ गया, सौ रुपया दाम पड़ गया। जबकि वो बेच कैसे रहा है, तीन पीस को पचास रुपए में बेच रहा है। तो एक पीस का दाम कितना आएगा, सौ बाई आठ, और तीन पीस का कितना दाम निकल के आ जाएगा, सौ बाई आठ इंटू थ्री, तो कितना आ जाएगा, thirty seven point five rupees आ जाएगा तीन पीस का कॉस्ट प्राइस। ठीक है, तीन पीस का कॉस्ट प्राइस हमें मिल जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव रुपीज। तो जब हम लोग बेचने की बात आता है तो तीन पीस को बेचते हैं कितने रुपीज में, पचास रुपए में, जबकि तीन खरीदते हैं थर्टी सेवन पॉइंट फाइव रुपीज में और बेचते हैं पचास रुपए में। तो यहाँ पे हमारे पास प्रॉफिट कितना निकल के आ गया, प्रॉफिट निकल के आ गया पचास रुपया माइनस थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव रुपीज की हमें प्रॉफिट मिलती है हर तीन पीस बेचने के बाद। यहाँ पे क्या पूछा है, प्रॉफिट परसेंटेज या तो लॉस परसेंटेज। तो बेसिकली यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज होगा, लॉस परसेंटेज की यहाँ पे कोई बात ही नहीं होगा, क्योंकि हम लोग ज़्यादा दाम में बेच रहे हैं तो प्रॉफिट ही होना है। तो profit percentage is equal to Profit by CP into hundred. तो प्रॉफिट कितना है मेरा 12.5 और कॉस्ट प्राइस हमारा कितना है 37.5, तो 100 में कितना, तो 100 में कितना हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग जैसे इसको काटेंगे ये तीन बार में कटेगा और 100 बाई तीन is nothing but 33.33%, 33.33%। तो यहाँ पे आंसर आप देख सकते हो ऑप्शन ई जो है that will be the correct answer. क्या किया हमने, हमने टोटल 8 पीस का कितना पैसा पड़ गया वो हमने निकाल लिया, एक पीस का दाम निकाल लिया और बेचने वाला दाम है 3 पीस, तो 3 पीस का दाम भी निकाल दिया। यहाँ से माइनस किए तो प्रॉफिट आ गया। अब profit by CP into hundred तो प्रॉफिट परसेंटेज भी आ गया। अच्छा, जरूरी नहीं है कि यहाँ से आप 3 पीस ही निकालो, आप 8 पीस ही निकाल सकते हो। तो 8 पीस अगर आप निकालते तो फिर आप इस तरह से बोलना पड़ता आपको, 3 पीस बेचता हूँ मैं 50 रुपये में, तो एक पीस कितने में बेचता हूँ और 8 पीस कितने में बेचता हूँ, तब जाके सब्ट्रैक्शन होता, तब जाके क्या होता, सब्ट्रैक्शन होता, क्योंकि 8 पीस का दाम के साथ आप 3 पीस को माइनस नहीं कर सकते हो, उससे फिर गलत हो जाएगा। जितना क्वांटिटी आप सीपी का ले रहे हो उतना ही क्वांटिटी आपको एसपी का ही लेना है, तब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो गलत नहीं होगा। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन पे मूव करें फिर। ये आ गया हमारे पास नेक्स्ट सवाल, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है और एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है। नॉट ओनली प्रीलिम्स, मेंस में भी आपको इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, मेंस में भी आपको इस तरह का क्वेश्चन भर भर के देखने को मिलेगा। तो इस क्वेश्चन को भी आप लोग ट्राई करें। क्वेश्चन क्या कह रहा है, a cow and a carriage together cost 5000। एक काउ और एक कैरेज का एक साथ जो कॉस्ट पड़ता है वो 5000 पड़ता है। If by selling the horse at a profit of 10% and the carriage at a loss of 10%, a total profit of 2.5% is made. तो हमने दोनों को, दोनों को हमने टुगेदर एज ए होल 500 रुपये में खरीदा है। अच्छा, उसके बाद क्या कह रहा है, हॉर्स को हमें 10% प्रॉफिट पे बेचा और कैरेज को, मतलब गाड़ी, कैरेज मतलब होता है घोड़ा गाड़ी या तो कोई भी गाड़ी हो सकता है, वो carriage in the sense of कि वो काउ व्हीकल्स भी हो सकता है। और एज ए होल हमें 2.5% की प्रॉफिट हुई। तो इससे पहले भी हम लोग मिक्सचर एलिगेशन किए हैं, उसी का कॉन्सेप्ट यूज करके इस क्वेश्चन को देखो बहुत ही अच्छे से बनाया जा सकता है। ये हमारा डियरर है क्योंकि ज़्यादा है, इसमें प्रॉफिट है। ये हमारा चीपर है, चीपर और डियरर, सस्ता वाला ही महंगा वाला, और ये है मीन प्रॉफिट। एलिगेशन करेंगे तो 10 माइनस टू पॉइंट फाइव और दूसरी बार होगा टू पॉइंट फाइव माइनस माइनस दस। ये वाला जगह आप लोग थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लो, क्योंकि मीन माइनस सीपी होता है तो mean minus and then CP already negative में है, तो इस तरह से होता है। तो यहाँ पे आ जाएगा साढ़े बारह परसेंट, यहाँ पे आ जाएगा साढ़े सात परसेंट। ढाई से काटेंगे तो पाँच, ढाई से काटेंगे तो तीन, तो five is to three ratio में हमने दोनों प्रोडक्ट को खरीदा है। Five is to three ratio में हमने दोनों प्रोडक्ट को खरीदा है। तो पाँच हजार में, पाँच हजार में five is to three ratio की अगर बात करें हम तो क्या पूछा है, then what is the cost of cow. तो काउ मतलब ये वाला होगा, इसके नीचे ये, तो काउ मतलब पाँच, कितने में, आठ में। आठ से इसको काटो, छः फोर्टी एट, दो सोलह पाँच, एक सौ पच्चीस, इकतीस, इकतीस पच्चीस रुपया हो जाएगा। तो इकतीस पच्चीस रुपया किसका प्राइस निकल के आ गया, काउ का। तो एलिगेशन से आप क्वेश्चन को देखो कितना आसानी से बना सकते हो। अगर आप बेसिक करते तो कहीं ना कहीं आपको इससे थोड़ा ज़्यादा समय लग जाता। तो हमेशा ट्राई करें इस तरह का क्वेश्चन को यूजिंग एलिगेशन। एलिगेशन का जरूर से जरूर यूज करें इस तरह का क्वेश्चन बनाते समय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, if the manufacturing gain पाँच percent and wholesaler dealer आठ percent and the retailer twelve percent, then the cost of production of a article whose retail price one two four seven. तो देखो यहाँ से हम लोग परसेंटेज का यूज करके क्वेश्चन को बना सकते हैं। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मान के चलते हैं कि सौ है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मान के चलते हैं सौ है, तो मैन्युफैक्चरिंग जो करता है उनका गेन पाँच परसेंट होता है तो एक सौ पाँच हो गया। फिर होलसेलर का गेन कितना होता है, होलसेल में जब ये प्रोडक्ट इसका आठ परसेंट होगा तो एक सौ पाँच का आठ परसेंट गेन होगा, ठीक है, एक सौ पाँच का आठ परसेंट गेन होगा, तो एक सौ पाँच का आठ परसेंट होता कितना है आखिर, बाईस सौ, इस तरह से होगा। अगर हम लोग इसको चार से काटेंगे तो दो होगा, चार से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। अब पाँच से काटेंगे तो ये इक्कीस होगा, पाँच से काटेंगे तो ये पाँच होगा, तो कितना आया forty two by five, forty two by five, eight पॉइंट फोर, ठीक है। तो 8.4 होलसेलर का भी प्रॉफिट रहेगा 8.4, मतलब 113.4 होलसेल। आप क्या कह रहा है, रिटेलर के पास ये जब प्रोडक्ट जाएगा तो और 12% की वो मार्जिन रखेगा। तो मतलब आप क्या करेंगे, आप करेंगे 113.4 इंटू एक सौ बारह बाई सौ, ये करेंगे, is equal to nothing but 1247, ठीक है, is equal to nothing but 1.47, सही है। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है वो रिटेल प्राइस हमें पता हो गया, अब मुझे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालना है, मुझे 100 का वैल्यू निकालना है, 100 बराबर कितना हो जाएगा, तो 1247 इंटू 100 और एक बार इंटू 100 और नीचे चला आएगा 113.4 इंटू 112। इसको हम लोगों को सॉल्व कर लेना है, जो आंसर आएगा वही हम लोगों का आंसर यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। जो आंसर आएगा वही मेरा आंसर आ जाएगा। आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करें और कमेंट में आंसर करें क्या आंसर आएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, कमेंट में आंसर करें कि क्या आंसर आएगा। दूसरा तरीका क्या हो सकता था इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, और एक तरीका मैं बता देता हूं आपको। यहाँ पे ये मान लेना है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो होगा वो मान के चलो कि एक्स होगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मान के चलते हैं कि एक्स होगा। अब देखो ये इसमें कितनी कितनी बार इंक्रीमेंट हो रही है, एक बार 105 बाई 100 इंक्रीमेंट हुआ, दूसरा 108 बाई 100 और एक बार इंक्रीमेंट हुआ, फिर जाके 112 बाई 100 और एक बार इंक्रीमेंट हुआ, और इतना होने के बाद दाम जो आया वो 1274 आ गया। तो x बराबर क्या, x बराबर हो जाएगा 1274 इंटू तीन बार 100, एक बार बाई जितना भी वैल्यूएशन है सबको आप नीचे लिख डालो, यहां से भी आपको आंसर मिल जाएगा। तो आप चाहे उधर से करो या इधर से करो, आपको तो आंसर मिलना ही है। तो ठीक है, आई होप आप लोग इस क्वेश्चन को आराम से कर लोगे, ज़्यादा कुछ भारी क्वेश्चन है नहीं, तो आप इसको करके कमेंट में आंसर करना। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, ट्राई करो उसको सबके सब, देखते हैं कितना आंसर आ सकता है।
तो क्या कह रहा है, the percentage profit when an article sold for rupees 400 is twice when the same article is sold 250। तो प्रोडक्ट का सीपी ही नहीं पता है तो सीपी को निकाल लो एक्स, सीपी को मान के चलो कि एक्स है, तो जब 400 में बेचा जाता है तो कितने की प्रॉफिट होती है, 400 माइनस एक्स, और जब 250 में बेचा जाता है तब कितने की प्रॉफिट होती है, 250 माइनस एक्स। तो अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन यहाँ पे जितना प्रॉफिट होता है और यहाँ पे जितना प्रॉफिट होता है इसका ये डबल प्रॉफिट है, तो इसको अगर डबल कर दोगे तो इसके साथ बराबर हो जाएगा। जब मैंने 250 में बेचा तब मेरे को अगर 10 रुपए का प्रॉफिट हुआ, तो मैंने जब 400 में बेचा तब मेरे को 20 रुपए का प्रॉफिट हुआ। इसी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये कह रहा है। समझ में आ गया? तो मैंने फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, जब मैंने 250 में प्रोडक्ट को बेचा तब मेरा अगर 50 रुपए का प्रॉफिट हुआ है, तब मैंने जब 400 में बेचा तब मेरे को प्रॉफिट कितने की हुई है, 50 का डबल मतलब 100 का हुआ। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। तो 400 माइनस एक्स इक्वल्स टू 500 माइनस टू एक्स। अच्छा एक्स अगर इधर, अच्छा टू एक्स अगर इधर आ जाए तो एक्स बचेगा, 400 उधर जाएगा तो एक्स हो, तो क्या बन गया 100। क्या पूछा है, कॉस्ट प्राइस, और सीपी तो एक्स ही था तो कॉस्ट प्राइस हो जाएगा 100। कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा 100। अब देखो इसी चीज को ना, अब ये क्वेश्चन तो हम लोगों का बन गया है, जस्ट फॉर हमें समझने के लिए 100 में बेचा तो 300 का प्रॉफिट हुआ, 400 में जब बेचा हमने तब तो 100 रुपए का सामान 400 में बेचा तो 300 का प्रॉफिट हुआ, और जब 250 में बेचा तब कितने का प्रॉफिट हुआ, 150 का, तो डबल हो रहा है ये। तो यही चीज तो क्वेश्चन घुमा फिरा के कह रहा था हमें लैंग्वेज में, यही चीज तो हमें क्वेश्चन घुमा फिरा के कह रहा था। ये वाला क्वेश्चन सब ट्राई करें। A person save 20% of his income. A person save 20% of his income. तो मान लो कि उसका इनकम जो है वो सौ है और वो सेव कितना करता है, ट्वेंटी परसेंट। तो उसका स्पेंडिंग कितना होता है या तो एक्सपेंडिचर कितना होता है, अस्सी। A person save twenty percent of his income, मतलब अपना इनकम का बीस परसेंट बचा लेता है, तो खर्चा कितना करता है, अस्सी परसेंट। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, if the income of that person increase by सोलह परसेंट, तो पहले जितना इनकम था उससे अब इनकम जो है वो सोलह परसेंट बढ़ चुका है, तो अभी का इनकम जो है वो एक सौ सोलह के बराबर है। अभी का जो इनकम है वो एक सौ सोलह के बराबर है। नेक्स्ट है, he decided to save twenty five percent. अब उसने डिसाइड क्या किया कि ट्वेंटी फाइव परसेंट सेव करना है। पहले तो बीस परसेंट सेव करता था, अब पच्चीस परसेंट सेव करेगा, तो एक सौ सोलह का होगा पच्चीस परसेंट। ध्यान रखना एक सौ का पच्चीस नहीं होगा, एक सौ सोलह का पच्चीस percent, that should be one by four. तो कितना आ जाएगा, चार दूना आठ, चौवन छत्तीस, मतलब उनतीस रुपया अब सेव करना शुरू कर दिया। सेव कितना कर रहा है, उनतीस रुपया अब सेव करना चालू कर दिया। तो एक सौ सोलह में अगर उनतीस रुपया सेव किया तो खर्च, अभी खर्चा कितना कर रहा है, माइनस करेंगे इसको, सोलह मतलब कितना आ जाएगा सात, यहाँ पे तीन हो जाएगा तो ये आठ हो जाएगा, आ, तीन तो आठ तीन ग्यारह, तो अभी खर्चा है एट्टी सेवन। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, in his saving as compare to previous one, then find the percentage increase his saving as compare to previous one. तो प्रीवियस के कंपैरिजन में अभी उसका स्पेंडिंग कितना हो रहा है, सॉरी स्पेंडिंग नहीं, सेविंग कितना ज़्यादा बढ़ गया, तो सेविंग नौ बढ़ा है कितने में, बीस में, तो एक सौ में कितना, सेविंग में ये चेंजेज आया है, सेविंग में ये चेंजेज आया। अगर हमें क्वेश्चन ये पूछता कि एक्सपेंडिचर में क्या चेंजेज आया, तो कहते हैं कि सात एक्सपेंडिचर बढ़ा है अस्सी में, तो सौ में कितना, ये होता है एक्सपेंडिचर का चेंजेज। सेविंग का चेंजेज यहाँ से पाँच, तो फोर्टी फाइव परसेंट ज़्यादा अभी सेविंग हो रहा है। अभी सेविंग कितना हो रहा है, फोर्टी फाइव परसेंट। और एक्सपेंडिचर पूछता तो यहाँ से एक्सपेंडिचर भी मिलता, तो कुछ भी पूछ सकता है एग्जाम में, तो इसलिए इस एक क्वेश्चन का हर एक पहलू आपको समझना है, एक क्वेश्चन का हर एक पहलू आपको समझना है। सही है जी, बोलो।
Next question, a defective chair costing rupees 2000। कोई एक डिफेक्टिव चेयर है, मतलब चेयर खराब हो चुका है, उसका जो कॉस्ट प्राइस है वो 2000 रुपया है, ठीक है। Being sold at 10% loss, 10% loss पे बेचना मतलब 2000 का 10% होता है 200, तो 200 कम में बेचा मतलब 1800 में बेचा। If the price is further reduce by 8%, और 8% अब रिड्यूस हो गया, मतलब अब मुझे बताना होगा 1800 का आखिर 8% होता कितना है। दो जीरो दो जीरो तो 144, तो फिर 144 रिड्यूस हो गया दाम, तो 144 अब फिर रिड्यूस हो गया, तो दाम एक्चुअल में अभी आया कितना, देखो 6, यहाँ से 1 मतलब 5, ये 2 मतलब 6, 1656 रुपीज में अल्टीमेटली ये प्रोडक्ट बेचा गया। या तो आप डायरेक्टली इस तरह से भी कर सकते थे, 2000 का प्रोडक्ट पहले नब्बे बाई सौ में बेचा, फिर 8% लॉस मतलब नाइन्टी टू बाई सौ में बेचा, तो यहाँ से भी आपको डायरेक्ट आंसर मिल सकता था। या तो आप ऐसे भी कर सकते हो, तो जैसे चाहो करो, क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है, बस आंसर 1656 आना चाहिए, तभी हो गया है। बढ़िया क्वेश्चन, मजा आया क्वेश्चन में, बताइए। दो बार लॉस हुआ, एक बार 2000 से 10% का लॉस हुआ, फिर 2000 से 8%, सॉरी, फिर जो दाम आया उस दाम से 8% की लॉस हुई, मतलब दो बार लॉस खाने के बाद प्रोडक्ट 2000 का जो सामान था वो 1656 रुपये में बेचा गया। 2000 का जो प्रोडक्ट था वो 1656 रुपये में बेचा गया। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, आई होप आपको समझ में आ चुका है ये क्वेश्चन।
नेक्स्ट उसी तरह का एक क्वेश्चन है, एक wholesaler sell 30 pen at the mark price of 20 pen. तो 20 पेन का जितना मार्क प्राइस है, तो होलसेलर ने क्या किया, 30 पेन को उतने दाम में बेच दिया। The retailer in turn sell them at a mark price. Retailer ने मार्क प्राइस में ही बेचा। डिटरमाइन द लॉस और गेन परसेंट। तो ऑब्वियसली जब मार्क प्राइस पे ही बेचा, जबकि मार्क प्राइस में नहीं मिला था, मार्क प्राइस से कम में मिला था, तो प्रॉफिट हुई। प्रॉफिट हुई कि नहीं? अब कितने की प्रॉफिट हुई वही चीज को समझना है। तो मान लो कि 30 पेन का मार्क प्राइस 30 रुपया है, 30 पेन का मार्क प्राइस 30 रुपया है। तो जब उसने खरीदा तब 20 रुपये में खरीदा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, 20 पेन का मार्क प्राइस में बेचा, और जब वो खुद बेचा तब 30 रुपये में ही बेचा, मार्क प्राइस में ही बेचा, एक रुपया भी किसी को डिस्काउंट नहीं दिया। मतलब उसका 10 रुपये का प्रॉफिट हुआ। किसका? रिटेलर का। रिटेलर का 10 रुपये का प्रॉफिट हुआ। कितना रुपया इन्वेस्ट करने के बाद? उसने इन्वेस्ट तो केवल 20 ही रुपया किया था, तो 100 में कितने का प्रॉफिट, यहां से ये कट जाएगा 5 बार, 50% की प्रॉफिट हो जाएगी आराम से, तो 50% गेन हुआ। फिर से देखो क्वेश्चन को बता रहा हूँ, क्वेश्चन है बहुत सिंपल लेकिन थोड़ा सा टेढ़ा है, टेढ़े मेढ़े टाइप का। तो 30 पेन का एमपी जो है, मार्क प्राइस जो है, वो 30 पेन में 30 रुपया लिखा हुआ है। मान लो हर एक पेन में एक एक रुपया लिखा हुआ है। जब वो खरीदने गया तब खरीदा कितने में, 20 रुपए में खरीदा। क्यों? क्योंकि 20 पेन का मार्क प्राइस के अगेंस्ट में खरीदा ना, तो 20 पेन का मार्क प्राइस 20 ही रुपया, तो वो यही 30 पेन 20 रुपए में खरीद के लाया, तो 20 रुपए में कितना पेन मिला, 30 तो पेन मिला उसको। लेकिन जब बेचने वाला दाम आया तब तो वो एकदम एमपी पे ही बेचा, तो एमपी पे जब बेचा मतलब 30 में रुपए में बेचा, 30 पेन का एमपी 30 रुपया था, तो एमपी में बेचा मतलब 30 रुपए में बेचा, तो 10 का प्रॉफिट, 20 की इन्वेस्टमेंट करके, तो 100 में क्या, तो यहां से आ गया 50% की प्रॉफिट हो गई उसको। सही है, मजेदार क्वेश्चन है, बताओ। नेक्स्ट और एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको सबके सब ट्राई करो अभी, बनाओ।
A sold his bike, देखो क्वेश्चन को कैसे बनाना है। A sold his bike to B at a loss of 20%। तो ए के रेस्पेक्ट में मान लो ये 100 था, बी को जब बेचा तब 80% पे बेचा। B spend rupees 1500 for repairing, तो बी का और यहाँ पे 1500 रुपया का इन्वेस्टमेंट हो गया, बी का और 1500 रुपया इन्वेस्टमेंट हो गया क्योंकि उसने 1500 रुपया रिपेयरिंग में खर्चा किया। And sold to C, C को उसने बेच दिया four two triple zero rupees में। Therefore making a profit of 5%, मतलब इसमें उसका 5% की प्रॉफिट छुपा हुआ है, इसमें उसका 5% की प्रॉफिट छुपा हुआ है। तो यहीं से तो हमें क्लू मिला कि ये जो प्राइस है ये एक्चुअल 105% के बराबर है। तो क्या कहेंगे, 105% प्रॉफिट का मतलब ये होता है, 105% का प्रॉफिट का मतलब होता है फोर टू ट्रिपल जीरो। तो 100% बराबर, 100% के बराबर कितना आ जाएगा मेरा, 100% के बराबर आ जाएगा 40,000। ठीक है, 100% के बराबर 40,000 आ जाएगा। इसका मतलब ये निकल के आ गया है कि बी ने इस बाइक में जो इन्वेस्टमेंट किया है वो 4,000 के बराबर है। अब 4,000 में ये जो 1,500 रुपया है वो तो उसने रिपेयरिंग में खर्चा किया है, तो यहां से आप 1,500 माइनस कर दो, 1500, तो माइनस कर दोगे क्या बचेगा, 0 0, यहां से 5, ये 2 तो 8, तो 38,500 रुपया उसने खरीदा है। तो क्या पूछा है, cost price of A, A के रेस्पेक्ट में कॉस्ट प्राइस, तो 80% में उसने खरीदा बी ने, और प्राइस कितना है 38,500 रुपीज, तो 100% बराबर कितना हो जाएगा, 38500 बाई अस्सी इंटू सौ। ठीक है, इतना ही सिंपल तरीके से आप क्वेश्चन को बना सकते हो। तो एक जीरो के साथ किसी का भी एक जीरो काटो, दो से काट सकते हैं तो ये पाँच बनेगा ना, दो से काटेंगे तो ये चार बनेगा, चार से ये डायरेक्टली कट जाना चाहिए। चार नौ छत्तीस, चार छः चौबीस, चार दूना आठ, चार पाँच बीस। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच दो एक, पाँच छः तीस, इकतीस, पैंतालीस और तीन, फोर्टी एट। तो फोर्टी एट थाउजेंड एक सौ पच्चीस रुपया ए के रिस्पेक्ट में इसका प्राइस था। फोर्टी एट थाउजेंड एक सौ पच्चीस रुपया ए के रिस्पेक्ट में इसका प्राइस था। तो ए ने उस बाइक को कितने में खरीदा? Forty eight thousand one hundred twenty five rupees में। ठीक है, बात समझ में आ गया क्वेश्चन का। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एकदम एकदम मेंस लेवल का क्वेश्चन है, मेंस लेवल का क्वेश्चन है। समझ में आ रहा है सबको? बोलो, सही है जी। ये वाला एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए होमवर्क छोड़ रहा हूँ, आप लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करना। मंडे के क्लास में इस क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे क्या आंसर होगा। बाकी अगर आप लोगों से ये बन जाता है तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप आंसर कर सकते हो। ये बन गया आपका होमवर्क क्वेश्चन। ठीक है, कर लोगे सबके सब, ट्राई करना, देखना, ज़्यादा भारी नहीं है, आराम से बन जाएगा, थोड़ा मेहनत की जरूरत पड़ेगी। पढ़ लेना क्वेश्चन को अच्छे से। तो बस यही था आज का वीडियो, और आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आया है, पसंद आया है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, have a nice day, thank you.